नमस्कार मैं उस्मेलनसारी और आप देख रहे हैं यूपी लाइफ अंडरिट न्यूज शुरवाद करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से ग्राम परदान चंदा पांडे ने सिचक रिता पांडे दोरपती चुलबुल पांडे पर लगाया आरोप का निराधार पताया पुरा ममला चेकब लाग के अंतरत ग्राम 22 कलाक गाउं का है जहां पर कुछ दिन एक वीडियो वाइरल हुआ था जहां पर परसिद्र विद्याल च्छषक रितापांडे ने परदान पती चुलबुल पांडे पर आरोप लगए था कि बच्छों को पढ़ाने को लेकर परदान पती ने खैरी खोटी सुनाई थी कि तुम छोटे ब्रादी के लोगों को पढ़ा रही हो यह लोग चा लाग हो जाएंगे तो हमारा नुपसा से इसकी सिकायद की सिकायद सिच्चक विद्धाले ने सही समय पर आकर पढ़ाए इसको लेकर विकित गित नुस्मनी निकालने के लिए गोरापूर के कथित पत्रकार बुलाकर एक वीडियो वारल की वहीं कुछ गिरामलों से रुबरू होने पर सचाय को बता चला कि सिच्च का रिता पंडे समय पर बिद्धाले पढ़ाने नहीं आते हैं वहीं इस मामले को लेकर A B E S E ने कहा कि जांच में जो वीडियो वारल वारल पर उसके पार कशिक कारवाई की जाएगे इनों ने चुलू कास रिपोर्ट रविस्टकर मिस्टा के साथ को बताएं कि छोटो कां कि पारल वार प्लू हां अजर क्वा हैं प्लू आस रिक्सित हो कोराले वांच मिस्टा काथे कि जुल एक्ष बटू हैं नहीं भीडिए प्लू कुल र包 माने प्सह सुष और चleyकोः हैं प्रणाद में कुछ नहीं हुआ उसने, बस बात इतने ही, इसके बाद मेडिया के चैनल के लोग से लिए जिए कभी भी रिता जी आपको बता ही हो कि सर मुझे यह ऐसे दमकाते चमकाते हैं, कोई भी रिता जी ने कभी भी हमको इस संग्यान में ने दिया है, कि प्रणाद में परचा में बागेश्वरी पांडे, ग्राम बियासर, पोई शक्या, जिला चंदवली के रहने बाले हैं हम अच्छा अभी जो महिला सिक्षत नहां के ग्राम पादान पत्मेदीप आरोप लगाई हैं, कि हमको धंकी देते हैं मानने के लिए, पुरा मामला, अच्छा यह सब जोटा मामला है, हम तो इसकूल के पीछे ही रहते हैं, सारी चीज हमको मालूम है, उनका आना जला एक दम बिल्कुल सही नहीं है, और एक बार हमने उनसे कहा भी था, रीता मेडम का, और उनसे एक बार हमने कहा भी था, क्योंकि हमारी दो अच्छे महां पढ़ती हैं इन्होंने भाला करकर लेजाकर को वहां नाम लिखवा दिया, वह सर पकड़कर हमसे रोती हैं, बबाबा इसमें नाम लिखवा दिया, और कुछ पढ़ाय नहीं होती है, सब लगते खाल तिर बहाया करते हैं, जख़़ा करते हैं, माहिला ने आरोप लगाया था, कि गरीब क इसका क्या पर्मार है क्यो रॉटती ही है? प्रमार हम लोग है ने? और क अर क्या? हम तह ने सुल के पीछे ही रहते हैं, क्या पाधी है, घचा जो पूछी हम बता रहे हैं अब को दिया, जश्च पीछे रहते हैं, उसके बांड़ी के पीछा ही हम हैं अभी आपके गाव में जो सिच्षिका को लेकर समस्या हुई है इसके बारे बताएं कुछ अरे उखा, का नहीं हो कुछ नहीं हो काली गलत परधान के पहसा के में में कहले बांनी वो कुछ हो नहीं करना पांनी क्या पर्मान है पर्मान कर यह गाम लोग देखते हैं रोज पूले पर रहका तो माइडम समय से आती हैं की नहीं पर्दाने में अदो दो चुछे बावलिया नो हो अच्छे हैं अधिता पांडेन आउरोप लगया है उसके बारे बताएं को उसमय से स्कूल नहीं आती थी जूटा आरोप लगाती थी आउसे हम लोग लोग को ब्लैक में लगी कि आप लोग को फसाने का चाल चलेंगे अच्छा आप अपना परिचे बता है चंदा अपना पर्चे बता है नाम विवेक पांडे ग्राम पर्चाइद परधान का छोटा लगा है तो आपका क्या करने को भी जूटा आरोप लगान जो समय उनका समय जो चित नहीं था जब मन करता है घर आती ती जाम उनकरता इस इसकूल में जाती थी जब हम लोग इस बाद को अंडूर लेकर टीचर से बड़े टीचर से कहे तो उन्हें हम लोग को उल्टा थासाने की को सिस्की मेरे पापा को घुमाघूमा कर ये कर देंगे वे कर देंग प्रदान जी और जो आरोफ है उसके बारे में तो मुझे नहीं जानकारी है कि प्रदान जी क्या का रहे हैं जो मुझे जानकारी है कि प्रदान जी और उनके यहां कुछ नहीं कुछ बिवाद है दोनों लोगों में चाहिए इस प्रकार का विवाद हो यह इतना जानकारी है कि अपने बताएं कि हमको यहां डिश्टर्बोर आये टांस्पर होगरे चाहिए यहां वह जो है बियासन गाओं विद्याले के बगल में ही उनका घर है बहुत दस मिनिट की दूरी पर और वो अपना आती जाते हैं ट्रांसपर के लिए कि हमारे यहां या बिश्टर्बोर आपना कोई प्रात्नापत नहीं दी है और कहीं भी नहीं ट्रांसपर के लिए उसमें सारे सभीवर के बच्चे पढ़ते हैं कोई भी भेद्धाव नहीं है और हम लोग तो एजुकेशन फाराल सर उसिच्छा अभियान के लिए काम करते ह जो भी आउट आफ इसको वी दिद्धाले में खोच-खोच के लाते हैं तो आइसी कोई बात नहीं है हमारे सभी पच्चे पढ़ते हैं और हम लोग सब को पढ़ाते हैं और प्रदान जी से हम को हमारे बारे में हम से नहीं कोई क्यों पश्टा आरूप है कि जो मैडम है जी कि अभी तक कोई भी जानकारी हमें नहीं है कि वो समय से नहीं आ रही हो विद्धयले हमारा समय से खुलता है सभी लोग समय से आते हैं जो मुझे जानकारी है अज बता है कि अभी तक हम को रिता में कोई इसी सिकाईट नहीं की है उन्होंने बता है कि इन यह यह गाओं का मैटर है और प्रसंदल मैटर लेकर इस माद्यम से उनको आरूप लगा रहे हैं इसमें किसने वता है तो दाना-चार शे अभी बात हुई है अब प्रधाना-चार से हमसे अभी नई बात हुए इस मुद्दे में कि पढ़नाचारे ने क्या कहा है नमस्कार मैं उसमेल अंसारी और आप देख रहे हैं यूपी लाइफ अंडरिट न्यूज शुर्वात करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से खबर है उत्तर परदेश के जनपत बाहराईस से दस दर का पुरिसकार घोर्षित को वताने का टॉप टेन अपरादी सहित अंतर जिन परदियों वहां चोरी गिरों को चार सदे सिग्रिफतार कपजे से चोरी की दस मुद्द साइकिल परवेन विवाग की कुटुचित दस्ता बेच बामोहर बरामद हुए खास रिपोर्ट स्राजुद्दीन खान के साथ जन्पत वारायज मुद्द सिग्षव मुद्द दो जवाराद के साथ खान चबाया रहा था उसमें फान आंपारा में विवाज में परवेन परवद साथ उट से था पान्चों नीज कुटा भी में के बान्ची तजिब इरफान उसित को प्रान के बारे में कि यह अपने अन्य पार्टियों के साथ तो चूरी की अन्य मोटरकाइचिनों है उनको बेचने की प्राइच में है इस इतना पर स्ववारी मिच्छ नापवारव एडिके श्रीवास्त और उनकी पिदियों में चगर्मान को पत्की सड़क बने इन लोगों का इंपिजाद किय आने पर चार वेस्तियों को रोपा गिरा और रोप करके उनसे मुष्टाज की गई तो उन वेस्तियों में इर्पान और मुझी इनापवारा के ही रहने वाले हैं या सेन अलिकुल्स मिच्टर पान ये आमापोप्रा रुपगिया कर रहने वाला था और इस अन्य जर्थी प पर रवीन को स्राजा राम देते हुदर पर मिवाति शभी पर इस अन्य जर्थाज के आधार पर फुल दस मोटर साइकल हैं ये मोटर साइकल हैं इर्फान के पके घर की एक पोठी में रखते थे तथा रिजवान नाम के वेक्तिसे ये इनके फर्जी कागच आधार कार्ट फर्जी के आधार पर इनका रेश्टेशन करते थे और नेपाल और आसपास लीट इनको विक्री करते थे तो बरामद मोटर साइकलों फर्जी प्रपत्रों और अविलेखों के आधार पर इनके वृद्ध मुकदमा प्रासंख्या 570, दारा एक तालिस, प्रटे 411, 413, 414, 490, 420, 466, 448 आईकी सीखे इन चारों के विल पंजी करत किया गया है इसमें अन्य लोग जो फर्जी आधार काड़ के आधार पर प्रेश्टेशन करते थे और इस वाहनों के विक्रे में सयूप करते थे उनकी प्रेश को तलास है, सीखे री हम उनको घ्रफटार करके उनके घुद्वी भी सम्हत कारवाई करेंगे, आनवा आधारा की प्रेश्टेश्टेश द्वारा इसकी शरह में करते हैं नमस्कार मैं उसमेलनसारी और आप देख रहे हैं यूपी लाइफ अंडरिट न्यूज सुरुआत करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से उत्तर परदेश की जिला बहरेच बलाग रिसिया अंतरगर संकरपुर चौरा पर आज दना 26 नौ दोज़र बीस को एमाईएम पार्टी के तरफ से संकरपुर चौरा आफिस में एक मेटिंग संपन हुआ इस मेटिंग के मुखे अधिते जिला अध्याच मिरजास समीविक वजिला उपध्याच बलाग अध्याच वतमाम नेतागर महजूद रहें मेटिंग को 2022 के चुनाओ की चर्चा के संबद में आजुद किया गया था जिसमें मिरजास समीविक ने बताए कि हम लोग गाओं गाओं में मीटिंग करके लोगों को जागरुक कर रहे हैं उन्होंने बताए कि बहुत चल्ली परदेश अध्याच वतमाम बड़े नेतागर मीटिंग करने वाले हैं लटर खां के साथ राजुतिन खान की खास रिपोर्ट ना हराइम की मीटिंग रखी गए उस मीटिंग में मुक्यातिती की रोग में जिला अध्याव्न मेजञा शमीम बैक साथ हैं उन से कुछ बात कित करतें इस मीटिंग की यसी मीटिंग से क्या सफलता मिलने वाली हम्ति अविप्ट परकर्णा मीटिंगी तो यहां कि अब स्ट्रेश के लिए पुर्णा इन्साल्टा बोड़ कर दो सबस्क्राइब मसल्मान है पिछ्ड़ा है जो दबाया जा रहा है दबा मुछला है उसकी लड़ाई लड़ने मजलिश है और इंसालला अम दो हम्टों फिति मजलिस से कोई नेड़ा है टिकट के विसे में हो चुका है कि अभी नहीं अभी इस चीस के लिए फाइनल हुआ नहीं है और इंशालला बहुत अच्छा आप एक चीज़ और बताईए छेटर अभी आप आफिस आफिस आपकी मीटिंग चलिए कि छेटर वर्क में भी आपका कर त्ससन करते हुएु आपके सक फचयाएगाकर कर लगें की इंशाल्ला बहुत जड्रहाम भी बहुत बढ़ी में कि आख कर दो थाहि만 और आपके 45 सटें किया और लोगत कि आपको लगता है कि AIM, MIM उजागर होगा इंशाल्ला जरूर होगे जिस तरह से हम लोगों के दिल में मजलिस के मुहकत आ रही है इंशाल्ला हम लोगों के बहुत तेजी से आ रहा है और एक शायर से मैं अपने बात करोंगा अकेला ही चलाता जहानी में मंजिब हो लोग आत अच्छे वोटों से जीतेंगे हम यह कुदान सबार और बहुत मजबूती से लिए एक लास्ट स्वाल है मेरा जैसे कि सुनने में आता है MIM की लोग उसमें यह होता है कि जात्पार्थ को लेकर ओबर दिवी पार्टी है क्या ऐसा कुछ है इस पार्टें की अंदर जैसे सब्सक्राइब है इस सब्सक्राइब है मजलिस नहीं है यह मजलिस सब की है जो खरीब है कभे कुछ लेए पस मांदा उनकी पार्टी हो इसमें हिंदो या हुसल्मान तो कि इस तो है हमारे साथ में इन्हों ने इस पर तरीके से बताया कि M.I.E.M. जो पार्टी है सब्सक्राइब है जैसे कि लोगों कहिना रहता है कि M.I.E.M. जो पार्टी है बारिष्टर असाउदीन अवेसी साहथ जो है वो क्यों मुस्लिमों की आवाज को बुलंद करते हैं मुस्लिमों की लड़ाई लगते हैं लेकिन जिलाक जिस साहब ने बताया है यह पार्टी से साथ में खड़े हुए हैं और उनकी मदद कर रहे हैं को एक लाश्ट कोस्चन मेरा और गया बताते हैं सुनने में इसा आता है कि आपकी पार्टी जो और बीजीपी की पार्टी बाकि बालिस्टर सहाब ने कई बार अपना ब्यान दिया हुआ है जो बीजीपी और कांग्रेस दोनों के विरुद रहते हैं अपने में खुद शक्रिय हैं वह अपनी लड़ाई खुद लड़ना चाहते हैं तो कि आइसा कुछ है इसल की की बाल्टी है वह एक इविडेंस राद है अशाला में लिजीए नमस्कार मैं उस्मेल अंसारी और आप देख रहे हैं यूपी लाइफ अंडरिट न्यूज सुर्वाद करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से हम जानों के साथ हम्याद हो रहा है अश्मील में अज्वाद करते हैं यह थाला वे अजिए इसमें आज शिवाद हो रहा है इसलिख नार्टी प्रिया जो जूदी बंड़र क्या दिया कि गदराइए हुझे उसलिकी है सब्सक्राइए हुझे तब है करदो बस्कार्णे करें बादि आने वाली तरफी आने वाली प्रीजिवार विज्टि निया क्या लिए अचे वाय वाय उटेक्टे हैं याज विए माँ चत्टे इस अधार आटन ते इस अधिक्ता वड़ा जागाए तो बन काजा आए आप लोग तमाम किसाम साथ नवदोवान व्यापारी पाताय बहने हैं, सभी से आवान करेंगे, आप लोग समय नवदोवान हित में, देश हित में, सभीकों के हित में, आप तो पूर बोकु बजाईए, और अनिया कि इख़ा पड़को पाईए, आपका आवान करें हैं, मैं आवाद के रहा हूं तुम्हें भाईए, अब तर में अपन पान नित्लोग पोटित रही बराम उच्छों, वोग नोकर भाव को जहीं से लिए